इंडिया और श्रीलंका के बिच चल रहा तीन वन डे मैचों की सीरीज का पहला वन डे मैच टाई हो गया। ये मैच इंडिया आसानी से जीत सकता था लेकिन विकेट गिरती गई और अंथ में टाई हो गया। हाथ आया मैच टाई होने के बाद रोहिट शर्मा निराश नजर आये और उनकी स्पीच में उनका दर्ध चलका। इस वीडियो में बताएंगे क्या कुछ कहा रोहिट शर्मा ने। दरसल श्रीलंका ने भारतियर टीम को 230 रनों का लक्षय दिया था। जिसका पीछा करने उतरी भारतियर टीम ने शुरुआत में बहुत अच्छी बैटिंग की। जिसमें रोहिट शर्मा का बल्ला हमेशा की तरह खुब चला। रोहिट शर्मा ने अतेशी पारी खेलते हुए 47 बॉल में 58 रन बनाए। जिसमें 7 चोके और 3 चोके लगाए। उसके अलावा बारी बारी से इंडिया की विक्टे गिरती गई। के ऐल राहूल और अक्षर पटेल ने पारी संभाली और इंडिया की मैच में वापसी कराई। आकरी के तीन उव में इंडिया को जीत के लिए 5 रन की जरूरत थी और 2 विकेट हाथ में थे लेकिन जब स्को लेवल हो गया तब शिवम दुबे आउट हो गये। उसके बाद बैटिंग करने आये अर्ष्टीप सिंग को जीत के लिए सिर्फ एक रन बनाना था पर अगली ही गेंद पर अर्ष्टीप सिंग भी लबी डबल्यू हो गये और मैच टाई हो गया। उस पर रोहित शर्मा ने कहा, स्को आसान था बस आपको उस स्को को हासिल करने के लिए अच्छी बैटिंग करने की जरुरत थी। अंत में थोड़ी निराशा हुई, 14 गेंदे एक रन बनाना बाकी था। कभी कभी ऐसा हो जाता है। श्री लंका ने अच्छा खेला। अंत में हम सही खेल रहे थे। यह पिच पहले से वैसी ही रही। जब हमने गैंदवाजी की तो पहले 25 ओवरों में दिक्कत थी और उनके लिए भी यही स्थिती थी। जैसे जैसे खेल आगे बढ़ा, दोनू टीमों के लिए सीम खराब हो गई और बल्ले बाजी करना थोड़ा आसान हो गया। यह वह जगह नहीं है जहां आप आकर अपने शॉट खेल सकते हैं और रन बना सकते हैं। उस टारगेट को हासिल करने के लिए आपको खुद को टा हमें वह एक रन बना लेना चाहिए था।